दोस्तों, ये बात तो अब कंफर्म हो चुकी है कि Vicky Kaushal और Katrina Kaif शादी कर रहे हैं, वो भी सात से नौ दिसंबर के बीच। आपको बता दें कि Vicky Kaushal और Katrina Kaif राजस्थान के माधोपुर सिक्स सेंसेस फोर्ट में शादी करने वाले हैं। हालांकि अभी तक दोनों में से या फिर दोनों के परिवार वालों में से किसी ने शादी की खबरों पर कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन इस बीच राजस्थान में शादी की तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। ऐसा माना जा रहा है कि राजस्थान में Vicky Kaushal और कैटरीना की शादी काफी भव्य तरीके से की जाएगी। Vicky Kaushal और कैटरीना की शादी के लिए बुक कर लिए गए हैं होटल के कमरे। इसके साथ ही जिस किले में विक्की और कैटरीना की शादी हो रही है उसमें कपल के लिए अलग अलग रॉयल सूट भी बुक किए गए हैं। दोनों के लिए इस होटल के सबसे महंगी स्वीट राजा मानसिंह व रानी पद्मावती बुक किए गए हैं। जहां विकी राजा मानसिंह स्वीट में रहेंगे तो Katrina Kaif रानी पद्मावती स्वीट में रहेंगी। इन दोनों स्वीट्स में गार्डन के साथ साथ प्राइवेट स्विमिंग पूल भी है। साथ ही दोनों स्वीट से अरावली की पहाड़ियां भी नजर आती हैं। रिपोर्ट्स की माने तो इन दोनों स्वीट्स में एक रात के रुकने का किराया सात लाख रुपए से ज्यादा है। विक्की और कैटरीना के लिए रूम बुक होने के बाद इनकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। जी हां दोस्तों, सात से नौ दिसंबर के बीच Vicky Kaushal और कैटरीना की शादी के फंक्शन शुरू हो जाएंगे। इस बीच आपको बता दें कि राजस्थान में भव्य शादी समारोह के लिए तैयारियां बुक कर ली गई हैं। इसके साथ ही Vicky Kaushal और कैटरीना की शादी में जो मेहमान आने वाले हैं उनके लिए भी पैंतालीस कमरे बुक कर दिए गए हैं। जी हां दोस्तों, राजस्थान में पैंतालीस होटल बुक करने की खबरें आ रही हैं, जिसकी वजह से राजस्थान में काफी भीड़ भाड़ बढ़ जाएगी, क्योंकि विक्की और कैटरीना की शादी में देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी मेहमान आने वाले हैं। विक्की कैटरीना की शादी को लेकर पूरे एरिया को स्पेशल सिक्योरिटी जोन बना दिया गया है और यहां किसी की भी आने जाने की पाबंदी लगा दी गई है। आपको बता दें कि विक्की कैटरीना लंबे वक्त से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और जल्द शादी करने जा रहे हैं। दोनों की शादी की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और गेस्ट लिस्ट भी तैयार हो गई है। अगर आप भी हैं विक्की कैटरीना की शादी के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड तो जल्दी से हमारे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं कि इन दोनों की शादी के बारे में आपका क्या कुछ कहना है।